हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की। इसमें हम ICT के विभिन्न अवयवों की चर्चा करेंगे और उसकी समीक्षा करेंगे। ICT की समीक्षा करेंगे कि शिक्षा में आज उसकी क्या आवश्यकता है, कैसे आवश्यकता है, मतलब ये कि क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग ऑफ ICT से क्या अर्थ है, इन बिंदुओं पर चर्चा विशेष करेंगे। ठीक है, तो आज का हमारा विषय वस्तु क्या हुआ? आज का हमारा विषय वस्तु है आज का हमारा विषय वस्तु है शिक्षा में सूचना एवं संचार तकनीकी कैसे और कितना संभव है, किस हद तक। और हम इसमें एल एन एम यू के द्विवर्षीय बी एड प्रोग्राम के अंतर्गत जो ई पी सी थ्री जो कि पहले वर्ष का सिलेबस है, कोर्स है, इन्हांसिंग प्रोफेशनल कैपेबिलिटीज़ के अंतर्गत, जो कि दो क्रेडिट का होता है और ये पचास मार्क्स का होता है, फिफ्टी मार्क्स का होता है, जिसमें से आपको पता है कि ये जो पचास नंबर का होता है तो चालीस नंबर का थ्योरी है, दस नंबर का प्रैक्टिकल एग्जाम है। इसमें जो चालीस नंबर के थ्योरी पेपर हैं उसके अंदर तीन यूनिट आती है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोटो में। और ये जो तीन यूनिट्स हैं, पहला यूनिट है concept of information and communication technology, वो हमने इसके पहले रेगुलर क्लासेस में देखा है। दूसरा जो यूनिट है interaction through computers and internet, और तीसरा यूनिट है ICT एंड एवेल्युएशन। तो आज हम बात कर रहे हैं यूनिट टू में, यानी कि interaction through computers and internet, उसका जो सब सेक्शन है यानी कि ए बी सी डी, इसमें चार सब सेक्शंस हैं। तो इसका सब सेक्शन डी जिसमें है technology mediated communication, technology mediated communication, concept of classroom, technology mediated communication, role of teacher in technology mediated communication. तो इसके बारे में हम आज देखेंगे, जानेंगे। ठीक, हम जानेंगे कि टेक्नोलॉजी क्या होता है। ठीक है, Educational Technology के अंतर्गत जानेंगे टेक्नोलॉजी क्या होता है, उसकी मीनिंग क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है। और जानेंगे दूसरा कि Educational Technology का जो मीनिंग है, उसकी जो डेफिनेशन है, इसका इसको कैसे समझा जाए। ठीक है, characteristics and features of educational technology भी जानेंगे, नेचर ऑफ Educational Technology भी समझेंगे, स्कोप ऑफ Educational Technology मतलब कि आज टेक्नोलॉजी जो हमारे बीच है इसका क्या यूज़ है, इसका क्या स्कोप है, इसकी फंक्शनिंग क्या है, इसके Educational Technology का फंक्शन क्या है, इन तमाम चीज़ों को आज हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। और इसके बारे में जो भी आपके सवाल होंगे वो आप सवाल हमें हमारे नंबर पे जो इसमें दिया गया है आप उस पर भेज सकते हैं, उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो सबसे पहले आज हम इसके पहले पॉइंट पर डिस्कस करते हैं। ठीक है, टेक्नोलॉजी के मीनिंग पर, डेफिनेशन के, इसके बारे में चर्चा करते हैं। ठीक है, Educational technology is the use of both physical hardware, software and educational theoretic to facilitate learning and improve performance by creating, using and managing the appropriate technological processes and the resources. This field, which is also called EdTech or EduTech, has been described as a persisting initiatives that seeks to bringing learners, teachers and the technical main means together all together in an effective way. In addition to experiential knowledge drawn from educational practices, educational technologies is based on theoretical knowledge that emerges out of the various disciplines such as communication, education, psychology, sociology, artificial intelligence and computer science. Among others, it also encompasses the several domain including learning theory, uh, computer-based training, online learning and m-learning, etc. Educational technology को समझने के लिए और भी कुछ ऐसी छोटी छोटी डेफिनेशंस हमने यहाँ दी है, उसको भी आप नोट कर सकते हैं, जैसे कि educational technology as the theory and practices of educational approaches to learning and so on. इसी तरीके से कुछ डेफिनेशंस हमने नीचे लिखी है जो आप इस स्क्रीन पे देख सकते हैं, तो इसको आप याद भी कर सकते हैं जिससे आप इसको समझ सकते हैं। ठीक है, Educational technology is a system in which material, man and methods are interrelated and work together for the fulfillment of special educational objectives, and it is also works for the maximizing the educational effects. Educational technology is a branch of study in which the benefits of engineering, techniques, information sciences, natural sciences, behavioral sciences and human technologies are to be used to be promote the efficiency of education. Nature of educational technology. The basis of educational technology is science. मतलब ये साइंस पर आधारित है, यानी पूरी तरह से ये वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है। Educational technology studies the effect of science and technology upon the education, यानी कि जो भी टेक्नोलॉजी है, जो भी विज्ञान है, जो भी उसकी खोज है, उसका शिक्षा पर क्या प्रभाव है, आज की शिक्षा पे क्या प्रभाव है। In other word, the science and the technology are used under the educational technology, मतलब दोनों को मिला करके सामूहिक रूप से एक वर्ड यूज करते हैं Educational Technology। मतलब जो जो चीज़ें खोज हुई हैं उनका प्रयोग साइंस में कैसे किया जा सकता है, कितने इफेक्टिव वे में किया जा सकता है। Hence it is the practical aspect of science, इसीलिए कह सकते हैं कि ये पूरी तरह से प्रैक्टिकल है। Okay, Education technology is continuous, dynamic and producing method. मतलब ये है कि एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, रुकता कभी नहीं है। ऐसा नहीं कि ब्रेकिंग आज हुआ कल छोड़ दिया, so it's not like that. ये कंटिन्यूअस प्रोसेस के साथ है, डायनेमिक है, इसमें एक चेंजेस हमेशा मिलेगा और इसमें हर आयाम बदलता हुआ, मतलब कल कुछ नॉलेज जान रहे थे उसके बिना पे कुछ जान रहे थे, आज उस चीज़ को हम और एडवांस फॉर्म में जान रहे हैं, उसके बारे में और ज़्यादा जान रहे हैं, है ना, तो उसको हम और भी बेहतर ढंग से उसी चीज़ को समझ सकते हैं। और ये जो प्रोड्यूसिंग मेथड्स और ये नए नए मेथड्स को प्रोड्यूस करता है, ओके, तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंस हो जाता है। New conceptions are possible only due to the educational technology. आज नए नए कंसेप्ट के साथ हम उसको और आगे प्रमोट कर सकते हैं, यानी कल का जो नॉलेज था, पहले का जो नॉलेज था, ऐसा नहीं कि वो बदल गया, वो नॉलेज है लेकिन उसको और इम्प्रूव करके और ज़्यादा बेटर वे से हम नए तरीके से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड सच एज प्रोपेगेटेड, और इसको हम और प्रोपेगेट करेंगे, फैला सकते हैं। एंड प्रोग्राम्ड लर्निंग, और इसको एक नए वे से अच्छे तरीके से और के प्रोग्रामिंग के साथ इसको बनाया जा सकता है, पढ़ा जा सकता है। And such as one of the method is the micro teaching, जो कि इसका बहुत अहम पार्ट है बीएड का, और इसमें माइक्रो टीचिंग इसको बहुत ज़्यादा एमुलेट करता है, इसको और अच्छा बनाता है। Okay, computers and many more, और कंप्यूटर्स को और आगे बढ़ाने का काम करता है। इसीलिए हम साइंस के नेचर को रिसर्च बेस्ड कह सकते हैं। ओके, ओके अब हम बात कर रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Educational Technology, मतलब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसकी गुण क्या है, है ना, इसकी विशेषताएं क्या है। It is based on scientific technological advancement, ऐसा हमने भी देखा है ना, बिल्कुल खोज पर ही आधारित है, इसीलिए हम इसको कह सकते हैं कि ये साइंटिफिक है, मतलब पूरी तरह वैज्ञानिक पद्धति पर है और शोध पर आधारित है, टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है। जिस तरीके से एडवांस होगा टेक्नोलॉजिकल वे अप्रोच, उस तरीके से हम इसको और आगे अप्रिशिएट करेंगे, बढ़ा सकते हैं, पहली चीज़। दूसरा क्या है, it is more a practical less the theoretical one, यानी जितना थ्योरी है इसमें उससे कई गुना ज़्यादा प्रैक्टिकल होता है। थ्योरी तो ठीक है समझा, लेकिन जब थ्योरी हमारे पास आ गई, उसको प्रैक्टिकल वे में समझ गए, तब जा करके जो, जो, जो हम इसको यूज़ करते हैं क्लास के अंदर, तो एग्जैक्टली क्या होता है, फुल्ली प्रैक्टिकल हो जाता है। कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल ज़्यादा हो जाता है और थ्योरेटिकल कम हो जाता है। हालाँकि थ्योरी के बिना प्रैक्टिकल संभव नहीं है, लेकिन थ्योरी ने जो उस चीज़ को खोज करके दिया, तो अब हम उसको फुल्ली प्रैक्टिकल बेस्ड यूज़ कर रहे हैं। ओके, तीसरा क्या है, it makes use of research findings of psychology, sociology, engineering, science and social, philosophical etcetera and apply to same in the field of education. मतलब डिफरेंट फील्ड्स की बात करें, इंजीनियरिंग की बात कीजिए, साइंस की बात करें और सोशल विज्ञान की बात करें, ठीक है, सामाजिक विज्ञान की बात करें, साइकोलॉजी की बात करें, तो हर एक सब्जेक्ट की बात कर लीजिए, हर फील्ड में कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको ये लगेगा, ये पता चलेगा कि एजुकेशनल जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ है। और Educational Technology हर जगह पर अपनी जगह बनाए हुआ है और इसके ज़रिए से हम हर अप्रोच को समझ पाते हैं, चाहे वैज्ञानिक पद्धति के बिना पर हो, विज्ञान को समझना हो या अगर सोशली हम किसी चीज़ को समझना चाहिए, या इंजीनियरिंग में कोई डिपार्टमेंट, इंजीनियरिंग सेक्टर की बात कर लें तो जो भी चीज़ें हैं उनके अंदर क्या हमने किया, कैसे हमने किया, एक अप्रोच बना पाते हैं और उस अप्रोच को हम इसका कैरेक्टरिस्टिक मानते हैं। किसका? Educational Technology का। मतलब उस टेक्नोलॉजी को कहीं ना कहीं विज्ञान के ज़रिए जान करके, उस टेक्नोलॉजी को जान करके हम आज एजुकेशन में कैसे इस्तेमाल कर पाते हैं और डिफरेंट फील्ड्स के डिफरेंट एजुकेशंस को एजुकेशन के फील्ड में कैसे ला पाते हैं। It's a very big thing one जो कि जो कि कैरेक्टरिस्टिक है Educational Technology का। Okay, it is bringing peoples, teachers and technical means, technical machines all together in effective way. मतलब जो स्टूडेंट है, जो टीचर्स है और जिस एक सिस्टम का, जिस एक मन वैज्ञानिक पद्धति का हो या वैज्ञानिक पद्धति का हो, जिस चीज़ का भी इस्तेमाल वो कर रहा है, चाहे वो कोई साइंटिफिक रिसर्च है उसका खोज कर रहा है, उन सबको एक साथ एक साथ पिरोने का काम करता है ये। Okay, it helps in maximising teaching learning process. Teaching learning process जो होता है उससे जितना आउटपुट लिया जा सकता है उन सब में हेल्प करता है, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। बात करते हैं टेक्नोलॉजी की। टेक्नोलॉजी है क्या? The word technology is derived from the Greek word technique, okay, meaning the art और the skill. Okay, you can say art of skill. And the logia, logia is what? It means the science और स्टडी। अगर हम इसको ज़्यादा डिस्क्राइब करने की कोशिश करें तो हम कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी जो वर्ड बना है ये दो वर्ड से बना हुआ है, ठीक है, और इसका जो ओरिजिन वर्ड है वो ग्रीक है। दो वर्ड कौन से हैं? एक टेक्निक है और दूसरा लॉजिया। जब बात टेक्निक की करते हैं तो इट्स आर्ट, ये एक आर्ट है, कला है, या फिर एक स्किल है, कौशल है। अगर दोनों को मिला के बोलना चाहें तो हम बोल सकते हैं इट्स द आर्ट और द स्किल। ये या तो स्किल है, किसी काम को अच्छे ढंग से करने की एक कला है, या बहुत, हाँ, यही आप समझ सकते हैं। दूसरा क्या है? लॉजिया, साइंस और स्टडी, यानी वो जो आर्ट है, वो जो कला है, है ना, किसी काम को बेहतर ढंग से करने की जो कला है, जो बहुत अच्छा एक कौशल है, उसका स्टडी कैसे किया जाए, और स्टडी भी कैसे? साइंस, जस्ट टू नो, मतलब ऐसा स्टडी हो कि उससे हम कुछ जान सकें, उसके बारे में कुछ जान सकें, ठीक है। तो इसके बारे में हीरा ने एक डिफिनेशन दी है जो बहुत ही अच्छी डिफिनेशन है। दस you can say the technology is the science और the study of an art और स्किल, यानी कि टेक्नोलॉजी क्या है? किसी विज्ञान, किसी एक तरह का विज्ञान है, और कैसा विज्ञान है? या एक, एक, एक अध्ययन है। कैसा अध्ययन है? जो किसी कला का अध्ययन करता है, जो किसी कौशल का अध्ययन करता है। इसके के बारे में डिफिनेशन दी है हीरा ने, उन्होंने बहुत अच्छी डिफिनेशन दिया है। Technology is the set of instruments.
सेट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, कई तरह के इंस्ट्रूमेंट का एक सेट है जो एक साथ, है ना, काम करता है। एंड स्किल्स, और उसके साथ साथ उस इंस्ट्रूमेंट्स को यूज़ करने के लिए स्किल भी है, which are used to satisfy the needs of the community, ताकि एक जो कम्युनिटी, एक जो ग्रुप है, जो कि उन एक, एक कोई ऐसा ग्रुप जो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट के सेट के साथ उनके कौशल को जानता हो और उसका इस्तेमाल कर सकता हो। It's just become the technology. इस तरीके से टेक्नोलॉजी बनता है। ओके, और अब हम बात कर रहे हैं एक डिफिनेशन की जो बहुत ही छोटी और काफ़ी अच्छी डिफिनेशन है, इसको ज़रूर याद कर लें, जिसको गोमलिथ ने दिया था। ये क्या है? Educational technology is the systematic application of the scientific knowledge about teaching, learning and condition of learning to improve the efficiency of teaching and training. Okay, ये educational technology is the systematic application, system के साथ अप्लाई होता है, ऐसा एप्लीकेशन है जो किसी सिस्टम पे अप्लाई किया जा सके। और क्या होता है? ऑफ साइंटिफिक नॉलेज, और ऐसे वैसे नहीं, एक साइंटिफिक नॉलेज के आधार पर, ठीक है, वैज्ञानिक पद्धति के आधार पर उस सिस्टमेटिक नॉलेज को यूज़ किया जाए, एक सिस्टम के साथ एक तरीके से, एक तरीकेबद्ध, सूचनाबद्ध तरीके से इस्तेमाल किया जाए। अबाउट टीचिंग लर्निंग, ताकि सीखने सिखाने का काम हो, एंड कंडीशन ऑफ लर्निंग, और उसमें जो कंडीशंस है सीखने की उसको जाना जाए, टू इम्प्रूव द एफिशिएंसी, और इम्प्रूव भी किया जाए efficiency of teaching and training, ताकि उसे ट्रेनिंग भी बढ़े और टीचिंग को भी समझा जा सके, साथ सीखने सिखाने की क्षमता का विकास भी हो सके। यही है Educational Technology. ठीक है, थोड़ा सा इसके बारे में हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखते हैं, ठीक है ना, कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो था इसका मीडिएटेड कम्युनिकेशन का, वो कैसा था, वो फेस टू फेस मेथड से बिल्कुल अलग था। इसके बारे में फिफ्टीन सेंचुरी में सबसे पहले पता चलता है जब प्रिंटिंग प्रेस की खोज हुई थी। और बाद में हम बात करेंगे तो फर्स्ट प्रिंटिंग कल्चर जो चाइनीज़ में, चाइना में इस्टेब्लिश हुआ था, तो उस टाइम से इसको देख सकते हैं। लेकिन क्या है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा हमको अभी चूँकि कोर्स रिलेटेड नहीं है इसलिए हम इसको आगे नहीं बढ़ा रहे, लेकिन हमने स्क्रीन पर आपके दे दिया, आप इसको देख सकते हैं। लेकिन हाँ, हम बात ज़रूर करेंगे मीडिएटेड कम्युनिकेशन के बारे में। ओके, अब हम बात कर रहे हैं मीडिएटेड कम्युनिकेशन। मीडिएटेड, मीडिएटर मतलब एक जगह से दूसरी जगह, एक स्थान से दूसरे स्थान या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अप्रोचिंग होना और कम्युनिकेट करना, अपने अंदर की सारी बातों को, सारे विचारों को दूसरे के बीच, दूसरे के समक्ष रख देना। तो मीडिएटेड कम्युनिकेशन जो था एग्जैक्टली इसका ओरिजिन था कंप्यूटर के ज़रिए से। तो ये जो मीडिएटेड कम्युनिकेटेड है, आज तो बहुत सारे टेक्नोलॉजी के टर्म्स इस पे इस्तेमाल किए जा सकते हैं, लेकिन जब ओरिजिन की बात करें तो ये सीएमसी के नाम से जाना जाता था, मतलब कंप्यूटर मीडिएटेड कम्युनिकेशन।
और इसको ऐसे डिफाइन किया गया, is defined as any human communication that occur through the use of two or more electronic devices. जब दो या दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाए और उस तरीके से दो ह्यूमन बींग्स को कम्युनिकेट कर दिया जाए, तो ये चीज़ कहलाता था सी एम सी, मतलब कंप्यूटर मीडिएटेड कम्युनिकेशन। हालांकि आज अभी हम लोग जो कम्युनिकेट हो पा रहे हैं, अभी अभी भी हम लोग कम्युनिकेट हैं, और दो ही नहीं कई लोग, बहुत ज़्यादा लोग इससे कम्युनिकेट हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम जानेंगे, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये भी उस तरीके से सी एम सी का एक पार्ट है, हालांकि ओरिजिन एम सी एम सी से ही हुआ था, तो हम इसको सी एम सी ही बोलेंगे, इसलिए ये कहा जाएगा कंप्यूटर मीडिएटेड कम्युनिकेशन। हालांकि ये कंप्यूटर बेस्ड नहीं है, अभी आप में से कोई भी या मैं खुद भी, हम लोग कंप्यूटर से एक दूसरे को लिंक नहीं कर पा रहे। हम लोग डायरेक्टली कैसे लिंक हो पा रहे हैं? Via mobile, it's also technology. तो इसलिए डेफिनेशन क्या थी, कंप्यूटर डेफिनेशन के अंदर नहीं आया था, डेफिनेशन के अंदर आया था कि any human being is defined as any human being communication that occur through the use of two or more electronic devices. जब दो या दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कभी सिर्फ कंप्यूटर नहीं होता है, है ना, लेकिन computer is also you know electronic device. लेकिन स्टार्टिंग में क्या है, इसको सी एम सी के टर्म से ही जाना गया था। While the term has traditionally referred to those communications that occurs via computer-mediated formats, instant messaging, emails, chat rooms, online forum, social networking services, etc. It's also been applied to the forms of text-based interaction such as text messages. Research on CMC focusing largely on the social effects of different computer-supported communication technologies. Many recent studies, studies involves internet-based social networking supported by the social software. हम बात कर रहे हैं social information processing, social S information I processing P, S I P. क्या है ये एस आई पी? और हम लोग जो अभी कनेक्ट हैं एस आई पी की वजह से ही कनेक्ट हैं, तो इसके बारे में जानना ज़रूरी है। S I P is what? Social information processing theory is what is called S I P in short. S I P क्या था? तो एस आई पी एग्जैक्टली है the theory which is based on the social information processing, और in other word you can say social information processing theory explains online interpersonal communication. Interpersonal communication मतलब ये एक इंटरपर्सनल दो आदमी के बीच का पर्सनल कम्युनिकेशन है, ठीक है, और ये नॉन वर्बल क्यूज है। How people develop and manage relationship in a computer mediated environment, इसके ऊपर ये फोकस करता है। While the term has traditionally referred to those communications that occurs via computer mediated formats, instant messages, emails, chat room, etc., it also uh, Been applied to the other forms of text-based interaction such as text messages, computer mediated environments. Interpersonal relationship development uh, uh, may require more time to develop uh, to develop than traditional face-to-face. You know, in short, it is to be called FTF. It means face-to-face relationship. Social information processing theory argues that online interpersonal relationship may demonstrate the same same relationship dimensions and qualities as FTF relationship have. ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं ऑफलाइन रह कर के भी, ऑनलाइन की तरह ये काम करते हैं। इसका हमने आपको यहाँ पर शो कर दिया ताकि आप उसे देख सकें। कार्टा इनकार्टा इंसाइक्लोपीडिया ऐप्स हैं। इसी तरह से डिक्शनरी एक ऐप्स है, वो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सबक एक ऐप्स है, उसका भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप इस तीनों को ऑफलाइन मोड में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। और आज जो हम लोग ऑनलाइन हुए, सुबह में जो क्लासेस हुई थी जूम ऐप्स पर, उसका ये स्क्रीनशॉट देख सकते हैं कि ये टेक्नोलॉजी का ही कमाल है कि आज हर सब्जेक्ट को स्टडी हम घर बैठे बैठे भी कर सकते हैं। हम लोग आज लॉकडाउन में हैं, लेकिन बावजूद लॉकडाउन में होते हुए भी हम लोगों की क्लासेस हुई सत्ताईस, पच्चीस, अट्ठाईस, उनतीस, बाईस, अठारह, सत्रह। ये ड्यू टू नेटवर्क कंजेशन हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं हम देख पा रहे हैं कि इतने सारे बच्चे ऑनलाइन मोड में, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपका नाम, सारे बच्चों का नाम इसमें आ रहा है जो बच्चे ऑनलाइन रहे। उन लोगों ने जो आज क्लासेस हुई है उनका एक स्क्रीनशॉट लिया गया था, वो स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं इसमें। और वन बाय वन सभी के नाम इसमें आ रहे हैं, कितने पार्टिसिपेंट्स हैं, कितने लोग हैं जुड़े हुए, है ना, वो सारा इसमें हम देख सकते हैं। अभी अंकिता झा, जूही, खुशबू झा, लीशा सिन्हा, प्रियंका कुमारी, ठीक है, ऋचा कुमारी, बैजू कुमार, अन्नी, माचन, दीप्ति प्रिया, जूही, खुशबू झा, लीशा सिन्हा, सीता कुमार साहू, ठीक है, खुशबू झा, अर्चना चौधरी, इस तरीके से बहुत सारे बच्चे हैं, कंचन शर्मा, ठीक है। और कई बच्चों के नाम मोबाइल के शो कर रहे हैं, जैसे Nokia six point one, Vivo one six zero three, Honor eight X, Vivo one six zero three, okay. तो इस सब तरीके से हम देख पा रहे हैं कि जो लोग हैं, दीप्ति प्रिया है, जूही है, ये सभी लोग ऑनलाइन आ रही हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग घर बैठ करके इस लॉकडाउन में भी एजुकेशन सिस्टम को, एजुकेशन को गेन कर पा रहे हैं। ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है टेक्नोलॉजी का, Educational Technology का ये बहुत अहम हिस्सा है। और इस तरीके से आप में से सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने किसी ने भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और आपके रिक्वायर्ड जो भी क्वेश्चंस हों उसका आप आंसर पा सकते हैं इस टॉपिक के, इस चैनल के ऊपर, ठीक है। और सभी कोर्सेज़ के, चाहे कोर्स वन हो, childhood and growing up, contemporary India and education, learning and teaching, language across the curriculum, understanding discipline and subjects, gender school and society, ठीक है, पेडागोगी पेपर्स, या फिर E P C one, E P C two, E P C three जो पेपर्स है, reading and reflection on text हो, चाहे drama and arts in education हो, या critical understanding of ICT हो, या फिर आप बात करने कोर्स एट की नॉलेज एंड करिकुलम की सेकेंड ईयर में असेसमेंट फॉर लर्निंग की बात कर लें कोर्स नाइन या कोर्स टेन के लिए क्रिएटिंग एंड इंक्लूसिव स्कूल की बात कर लें, ऑप्शनल पेपर की बात कर लें, या अंडरस्टैंडिंग सेल्फ जो ई पी सी फोर है उसकी बात कर लें, किसी भी टॉपिक पर अगर आपको कोई भी तरह का क्वेश्चन है तो आप बी एड से रिलेटेड हो, डी एल एड से रिलेटेड हो, है ना, या फिर बाकी जो आपके रेगुलर क्लासेस हैं टेंथ तक या इसके अलावा भी, या नेट की तैयारी कर रहे हैं आप तो उसके लिए, या फिर सी ई टी के, CTET के, या फिर एस टी ई टी के, तो इन सब तरह के बैचेस हमारे यहाँ अवेलेबल हैं। आपने शुरू में देखा होगा, है ना। ये हमारी ऑफिस का एक फ़ोटो है या क्लासरूम का फ़ोटो है, वो आप देख सकते हैं, सिटी क्लासेस का, ठीक है। तो आप काइंडली इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और आपके जो भी क्वेश्चन हैं इसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए, जैसे ही कोई भी यूट्यूब पे कोई भी किसी तरह का टॉपिक बने और उसको पोस्ट किया जाए तो वो आप तक इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए, ठीक है। धन्यवाद। पी न्यूज़ ट्वेंटी फोर, ठीक है, इसके द्वारा जर्नलिज्म का कोर्स या फिर बिहार न्यूज़ निष्पक्ष पत्रकारिता हिंदी, इसकी तरफ से जर्नलिज्म का कोर्स आप करना चाहें तो हमारा जो हमारा जो फाउंडेशन है अल कौसर एजुकेशनल वेलफेयर ट्रस्ट, इसके थ्रू हमारे यहाँ से ये कोर्सेज कराए जाते हैं। डिप्लोमा लेवल का कोर्स प्लस थ्री मंथ का आपको उसमें इंटर्नशिप है, उसके बाद प्लेसमेंट की भी सुविधा है और आपको डायरेक्ट प्लेस्ड किया जाएगा। ये कोर्सेज काफ़ी चीप रेट में, काफ़ी सस्ते रेट में और पूरी तरह से ट्रेनिंग बेस्ड कोर्सेज कराए जाते हैं। इसके लिए आप हमारे ऑफिस तक संपर्क कर सकते हैं आप, ठीक है। आप अपने क्षेत्र की किसी भी तरह की कोई न्यूज़, अगर आपके पास कोई घटना होती है तो उसका वीडियो बना करके आप उसे हमारे नंबर पर भेज सकते हैं, वो आपके नाम से वो न्यूज़ नेक्स्ट डे आपको मिल जाएगी, ठीक है। इसके लिए संपर्क करें। धन्यवाद, शुक्रिया, thank you much.